हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? काफ़ी टाइम से बच्चों का था सर, सेमेस्टर 3 वाले बच्चों का ना एग्ज़ाम सिलेक्शन का या फिर पेपर सिलेक्शन का ना वो पोर्टल आ चुका है, तो उसके अकॉर्डिंग आप बता दो कौन-कौन से सब्जेक्ट लेने चाहिए जो बेनिफिट हो। तो अभी जो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ वो करने जा रहा हूँ सिर्फ bcom hons के लिए और bcom hons semester 3 के लिए। प्रोग्राम के लिए मैं अलग से वीडियो लाऊँगा क्योंकि एक में ही फिर एक कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो चलिए, आपका एक पोर्टल है, मैंने एक स्टूडेंट का, अ, यूजर आईडी पासवर्ड लेके देखा है। सबसे पहले इस पे इंस्ट्रक्शन, क्योंकि हम इसको बहुत जल्दी आगे जाने के चक्कर में रहते हैं। कहता है इम्प्रूवमेंट केस, अगर कोई बच्चा इम्प्रूवमेंट भरना चाहता है, इम्प्रूवमेंट पे मैंने वीडियो बनाया है कि आपको भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए, इस पर दिल्ली यूनिवर्सिटी रूल के हिसाब से भर सकता है। और फीस एडिशनल टोटल फीस 400 रुपये लगेंगे। Ex student required to pay registration fees 500 रुपये इन एडिशन एग्जामिनेशन। अगर कोई पास आउट हो चुका है उसको बोला जाता है एक्स स्टूडेंट, तो वो 500 रुपये लगेंगे और एग्जिस्टिंग को 400 रुपये लगेंगे। Ultimate last date with the fees, कहता है in case of ultimate last date when the late fees acceptation examination will 15 days prior of the commencement of exam, यानी एग्जाम शुरू होने से 15 दिन पहले तक आप एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन आप डिले मत करना, इनका कोई भरोसा नहीं है। आगे हम देखते हैं सर क्या-क्या है हमारे डिटेल जो कि हमें भरने चाहिए। आ जाइए, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं हम क्या-क्या चीजें हैं नहीं है। चलिए सर सब्जेक्ट सिलेक्शन पे आ जाते हैं कि क्या-क्या सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है और क्या नहीं करना है। तो सब्जेक्ट सिलेक्शन का मेन है प्रोसेस, आप देखिएगा। सबसे पहले हमारा है कोर सब्जेक्ट बिजनेस मैथ्स में कुछ भी नहीं आएगा। दूसरा कोर सब्जेक्ट आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट, पढ़ना ही पढ़ना है। तीसरा सब्जेक्ट प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, पढ़ना ही पढ़ना है। अब जो चार सब्जेक्ट है इसमें चॉइस है। सबसे पहले आ गया इसमें ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर, मतलब कि क्या-क्या चॉइस है। एक है आपका प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स 2, यानी इकोनॉमिक्स का एडवांस वर्जन है। मीडिया एंड हिस्ट्री, हिस्ट्री में मीडिया क्या रोल प्ले करता है। नेशनलिज्म इंडिया, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर चूज करो क्योंकि ये थोड़ा बहुत कॉमर्स से मिलता जुलता है, या emerging banking and finance service के नए नए टाइम पे हमारे किस तरीके से बैंकिंग फाइनेंस सर्विस हो रहा है। तो यहाँ पे देखो ये सारे दे रखे हैं कि किस किस चीज से है, तो आप ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर चूज करिएगा इसमें कौन से, जर्नल इलेक्टिव में। इसके बाद ए ई सी सी आ जाता है, इसके अंदर आपको ऑप्शन नहीं दिया गया, अगर आपको ई वी एस का जो 2 पार्ट है वो पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। तो भैया यहाँ पे 4 सब्जेक्ट कोर हो गए आपके, ठीक है। पहला ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर ले लीजिएगा। इसके बाद है स्किल एनहांसमेंट, कम्युनिकेशन। अब क्या क्या है स्किल एनहांसमेंट के अंदर, communication in the professional life, ठीक है सर। इसके बाद पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एंड कम्युनिकेशन, आपका रंगमंच, communication in every life and business communication. तो मैं आपको सजेशन दूँगा कि आप यहाँ पे बिजनेस कम्युनिकेशन चूज कर सकते हैं, क्योंकि सेमेस्टर टू में अगर आपने पढ़ा है कंपनी लॉ तो उससे काफी हद तक मिलता जुलता बिजनेस कम्युनिकेशन और इस आपको पढ़ा है तो आपके सामने है, तो आप इसमें से बिजनेस कम्युनिकेशन चूज करिए तो बेटर रहेगा, जो इजीली आपको अंडरस्टैंडेबल रहेगा कि सर इसके अंदर क्या बैरियर्स हैं, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है ना। अगला है वैल्यू एडिट। वैल्यू एडिट में आपके पास दो ही है, आपका एक है इमोशनल इंटेलिजेंस कि आप किसी को इमोशनली कैसे आ, मतलब कि एक साइकोलॉजिकल से बताया गया है, फिलोसफी एंड प्रैक्टिस, तो फर्स्ट सब्जेक्ट चूज करिए। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या subjects हैं और कैसे हैं। ये छह सात सब्जेक्ट आपको लेने हैं और यहाँ पे इम्प्रूवमेंट का ऑप्शन है, जो बच्चा इम्प्रूवमेंट भरना चाहता है यहाँ पे जस्ट टिक लगा दे, वो इम्प्रूवमेंट सब्जेक्ट में ऑटोमेटिकली पेमेंट में एड ऑन हो जाएगा। तो ये सारा का सारा एक ओवरव्यू था जिसको मैंने आपको बता दिया कि सेमेस्टर थ्री में क्या-क्या लेना चाहिए। इसके साथ साथ सर यहाँ पे आपके तीन कोर सब्जेक्ट है bcom honours के अंदर। मेनली मैं बताना चाहूंगा सर, एक आपके पास फाइनेंशियल मैनेजमेंट है जिसको आप बहुत आसान सब्जेक्ट समझ रहे हैं। नंबर दो हमारा सब्जेक्ट है बिजनेस मैथ्स जिसको और भी आसान समझ रहे हैं। तीसरा सब्जेक्ट है आपका प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग। मैंने हर बार आपको टाइम रिमाइंड कराया है, हर बार बताया है सर कि टाइमिंग जो है ना ऐसे नहीं है कि आप बहुत जल्दी, मतलब अब देखो आपके एग्जाम जो है फोर्टीन दिसंबर के आसपास से है और हमारे पास नवंबर के आज चार तारीख हो गए हैं, तो हमारे पास नवंबर के अंदर ओनली एंड ओनली देखा जाए तो छब्बीस दिन बचे हैं और इस वीडियो को शायद आप कल देखोगे तो पच्चीस हो रह जाएँगे और दिसंबर में सिर्फ और सिर्फ दस दिन मान के चल रहा हूं मैं। चौदह तारीख से एग्जाम है, तीन चार दिन फेस्टिवल है, थर्टी सिक्स डेज है सर। थर्टी सिक्स डेज में आपको एग्जाम स्टार्ट है, लेकिन बच्चे कह रहे हैं सर एक एग्जाम में एक हफ्ते की छुट्टी है, तो आप खुद भी जानते हो कि एक हफ्ते में किस हिसाब से तैयारी होगी और किस हिसाब से। भाई मैं सिंपल से जानता हूं कि अगर आपने bcom या सिंपल बात करूं, आप अगर स्टडी के साथ चीट करोगे ना तो ये स्टडी आपके लाइफ के साथ चीट करेगा फॉरएवर, एक बार नहीं फॉरएवर, और इतनी बार आपको याद दिलाएगा ये कि आप याद रखोगे काश ये पढ़ लेता। किसी सब्जेक्ट को आपने ध्यान से नहीं पढ़ा होगा तो आज तक लगता है इसको उस टाइम पढ़ लेता तो ठीक था, उस टाइम पढ़ लेता तो ठीक था। तो वो कहानी है यहाँ पे। तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूँगा कि भाई ये subjects आप पढ़ने लगिए। जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं यूट्यूब पे पढ़ते रहिए। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग तो मैंने कहा कॉपीराइट के इशू की वजह से प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग नहीं डालूंगा मैं यूट्यूब पे, अगर परमिशन मिल जाती है तो मैं डाल दूंगा। इसके बाद बिजनेस मैथ्स डल रहा है, एफएम डल रहा है। बाकी कोर्सेज के भी फास्ट ट्रैक बैच लॉन्च हो चुके हैं। और सर फास्ट ट्रैक बैच के अंदर जिस बच्चे को एनरोल करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एनरोल कर लीजिए। डोंट वेस्ट योर टाइम, आपका टाइम निकल जाएगा। सबसे पहले जब आप स्टार्टिंग करते हो तो आप सोचते हो हम स्टार्टिंग से पढ़ेंगे, फिर लगता है पांच महीने बचे हैं, फिर लगता है दस दिन बचे, आ, दो महीने बचे हैं, फिर एक महीना बचा है, और ऐसे लगेगा फिर अभी तो दस दिन बचा हुआ है। कर कुछ नहीं पाओगे। सिर्फ और सिर्फ कम से कम आप अपने आप को समझाइए, कुछ चीजों से अवॉइड करिए, जैसे कि मोबाइल फोन के अंदर ज्यादा से ज्यादा चीजें यूज नहीं करना। और मैं स्ट्रिक्टली बच्चों को ये रिकमेंडेशन करता हूं कि जो बच्चे बहुत मतलब कि एक कुछ बच्चे ऐसा होते हैं ना कि कुछ भाड़ में जाए दुनियादारी, मेरे को पढ़ना है तो पढ़ना है, तो वो तो यूट्यूब पे पढ़ सकता है। जिन बच्चों का माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है, आप जानते हो कि मैं पढ़ नहीं पाता यार, वो बच्चा यूट्यूब पे पढ़ता है तो डिस्ट्रैक्ट में वो पूरा नहीं पढ़ पाएगा। उन सभी बच्चों को मैं कहना चाहूंगा आप अपने नियर बाय कहीं ऑफलाइन कोचिंग में पढ़िए, क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे यूट्यूब चैनल पे आओ, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, ऐसे कर दो। यहाँ करियर की बात है। मेरे दो वर्ड बोलने से आपका करियर खराब भी हो सकता है और आपका करियर अच्छा भी हो सकता है। तो जो बच्चा ऑनलाइन अच्छे से नहीं कर सकता, नहीं पढ़ सकता, तो सिंपली ऑफलाइन जाइए आपके नियर बाय सेंटर में, वहां पे आप ज्वाइन करके अच्छे से पढ़िए। ये करियर का सवाल है, यहाँ इससे मजाक करेंगे तो आपकी लाइफ पूरी स्पॉइल हो जाएगी एक तरीके से। जो बच्चा सोशल मीडिया में बहुत जल्दी एंगेज हो जा, हो जाता है वो यूट्यूब से ना पढ़ें। एप्लीकेशन पे मैं उन्हीं बच्चों को बोलता हूं। एक तो देखो फीस हमने बहुत नॉमिनल सा कर दिया है, अभी फिलहाल हम 299 का हमने बोला है कि भाई 299 है, एक महीने बचे हैं, बच्चों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। 299 का कोई भी कोर्स ले लीजिए। इसमें लाइव है, मेंटोरशिप है, कैसे एग्जाम कंडक्ट करना नहीं है, सारी चीजें अवेलेबल है। यूट्यूब पे आपका सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्ट है। मैं अपनी क्लास देखता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल यूट्यूब पे अगर मैं देखता हूं, क्योंकि मेरे वाले पे तो कॉपीराइट नहीं लगेगा क्योंकि मैं ही आ, Shiksha Dham, चलिए आ जाइए। तो Shiksha Dham पे आगे bcom class Shiksha Dham, थोड़ा सा मैं सोच रहा था रात में बैठा हुआ था, नाम वगैरह थोड़ा मैं आगे पीछे करता रहता हूँ क्योंकि मेरी भी एक है कि भाई आगे बढ़ जाए। अब मैंने जैसे ही अब क्लास देखा, कौन सी क्लास देखते हैं, चलो अब नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे, एग्जाम पैटर्न देख लेते हैं, एफएम का ही देख लेते हैं। सर क्लास है, ठीक है। अब इसको जैसे नीचे देखा, देखते देखते हमने देखा सबसे पहली गलती देखिएगा ध्यान में, ग्यारह मिनट, फिर देखोगे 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 दस मिनट, फिर देखोगे, फिर ऐसे करके बोलोगे खत्म कर दो इसको, है ना। इसके बाद फिर नीचे देखोगे ये आ गया, ये आ गया, प्रैक्टिस स्टडी, अब इस पे आ जाएंगे हम, ठीक है। इसके बाद फिर नीचे नीचे जाओगे, ओ भाई साहब क्या क्या आ रहा है, क्या क्या आ रहा है। फिर वो छोड़ो, अब क्या से क्या लड़ाई, आज इसको जेल, उसको ये, इसको फांसी, इसने यहाँ पे ये कर दिया, उसके साथ ये हो गया, दंगा हो गया, फसाद हो गया, एग्जाम पैटर्न भाड़ में गया। ये दिक्कत है सबसे बड़ी यूट्यूब पे, ठीक है ना। इनसे बचना चाहते हैं तो इसके लिए कोर्स है जहां पे आपको कुछ नहीं, सिंपल सी बात है, आपका मैं कोर्स का भी स्ट्रक्चर दिखा देता हूं। जैसे मैं फॉर एग्जांपल फाइनेंशियल मैनेजमेंट की भी बात कर लेता हूं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में गए, कंटेंट में गए, भाई ज्यादा से ज्यादा क्या करोगे, आपको क्लास ही लेना है और आपने क्लास पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद आपने देखा क्लास, आगे पीछे आगे पीछे, आप बाहर जाओगे तो सिंपल सी बात है आपका यहाँ पे क्लास पे ही वापस आ जाओगे। तो मैं बस आपसे यही कहना चाह रहा हूं, डिस्ट्रैक्शन आपको तीस दिन तक आपकी एक परीक्षा है। और सबसे अच्छा काम मैं बताऊं आपको क्या करना है, सबसे बेटर, जैसे मॉर्निंग में आप उठते हो ना, आप मुझे नहीं पता आपकी मॉर्निंग कब होती है, किसी की छह बजे भी होती होगी, किसी की चार बजे भी होती होगी, किसी के दिन के बारह बजे भी होती होगी। जब भी उठते हो ना तो आपका बॉडी बिल्कुल रिलैक्स होता है, आलस आता है। तो सबसे पहले थोड़ा सा मेडिटेशन जरूर करो ताकि बॉडी के अंदर जितने भी हमारा ब्लड सर्कुलेशन है वो फास्ट हो जाए, ताकि माइंड एक्टिव हो जाए। और अपने साथ सोते टाइम पे ना एक पेन और एक रजिस्टर जरूर रखना है, मैं कहूंगा एक डायरी टाइप का रख लो, और कोई भी दिन में आपके पांच काम उस पे लिख लो, कोई भी पांच काम जो कि आपने करने हैं। हालांकि जितने काम करने हैं सारे लिखने चाहिए, लेकिन अभी स्टार्टिंग है तो पांच काम लिख लो उसके ऊपर कि आज एफएम का ये चैप्टर करना है, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग पढ़ना है, आज ये करना है, आज घूमने जाना है, आपको खेलना है, ये करना है, जो करना है व्हाटएवर, आज मूवी देखना है, टीवी करना है, पांच काम जो पूरे दिन भर में करोगे उसे लिख लो और उसको आप कंप्लीट करो। आप जब लिखोगे तो आपको खुद रियलाइज हो जाएगा कि आप किस चीज पे ज्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हो। और ये पा-, ये काम करके देखो, आपको बेनिफिट जरूर पहुंचेगा। तो मैं आप सभी बच्चों को बोलना चाहता हूं कि भैया जो बच्चे अभी तक क्लासेस भी ज्वाइन नहीं कर रहे, यूट्यूब पे भी नहीं पढ़ रहे, ऑफलाइन भी नहीं पढ़ रहे, सर जॉब पे लग गए, भैया bcom को अगर आपने लाइट में लिया ना तो आपका, मैं सिंपल सी बात करता हूं, आपकी सैलरी, आपकी सैलरी अगर आपने bcom को लाइट में लिया तो बस इससे ऊपर लाइफ में नहीं बढ़ोगे। बीस हजार रुपए के आप रह जाओगे अगर आपका कोई अपना बिजनेस और कुछ ऐसा एक्टिविटी नहीं है, आप सिर्फ पूरे पढ़ाई के ऊपर डिपेंड करते हो। मेरा मानना है कि ज्यादातर बच्चे सोच रहे थे कॉमर्स इसलिए लिया था कि हम आगे चल के करियर में कुछ करेंगे, और अब आप क्या कर रहे हो, करियर में छोड़ो, पहले हम अपनी मर्जी कर लेते हैं, अपना हम इंस्टाग्राम फेसबुक चला लेते हैं, हमारी गर्लफ्रेंड है गर्लफ्रेंड के साथ घूम लेते हैं, ये कर लेते हैं वो कर लेते हैं, आज इसका बर्थडे है चलो बर्थडे पे चले जाते हैं, आज ये दिवस वो दिवस, सब चीज चली गई, पढ़ाई को बस छोड़ दिया। हमारे लाइफ में हर किसी चीज के लिए टाइम है, हमारे लिए बर्थडे के लिए टाइम है, हमारे लिए कहीं बाहर घूमने के लिए टाइम है, हम कोई प्लान करना चाहते हैं, चिल करने के लिए टाइम है, ये एक चिल वर्ड है जो करने के लिए टाइम है, और भी बहुत सारी चीजें टाइम है, लेकिन पढ़ाई को सबसे एंड में टाइम देते हैं और एंड में बोलते हैं अब तो थक गए, अब कल से पढ़ेंगे, है ना, सबसे बढ़िया काम है। तो ये चीजें छोड़ दीजिए, यकीन करिए अगर आप नहीं करेंगे ये सारे काम को अभी, तो मैंने बता दिया 36 दिन में है आपका, फिर वही कहानी हो जाना है। ई आर आएगा, 4 के 5 साल लग जाएँगे, 6 साल लग जाएँगे, प्रमोशन रुक जाएगा। भाई 20,000 से ज्यादा सैलरी नहीं मिलेगा अगर ग्रेज bcom ईमानदारी से, देखो bcom हो जाने की बात नहीं कर रहा, bcom ईमानदारी से पास करने की बात कर रहा हूं। अगर आप bcom ग्रेजुएट तो हर बच्चा हो जाएगा, लेकिन ग्रेजुएट वो ईमानदारी से हो रहा है नहीं हो रहा है मैटर करता है। एक बच्चा bcom करके 1 लाख रुपए महीना भी कमा रहा है, एक बच्चा जो है पूरी जिंदगी कितने कमाएगा, 20,000। और सर आने वाले टाइम में ना 20,000 आप देखोगे ना पूरे लाइफ 20,000 चला जाएगा। आजकल तो किराया देख रहा हूं मैं, मकान रेंटल पे लेते हैं ना, अगर थोड़े से अच्छे जगह पे चले जाओगे तो 10,000 रुपए तो महीने का रेंट निकल जाता है। और रेंट निकलने के साथ आप खाना भी थोड़ा सा रेस्टोरेंट में खाने जाते हो ना, मैं बात कर रहा हूँ, मैंने फीस जो जितनी रखी है, कई बार मैं एक सिंपल सी बात करूं, कहीं से अगर जोमेटो वगैरह से मैं सोचता हूँ चाउमीन मंगा लूं तो वो 200 रुपए का पड़ जाता है चाउमीन, और उसके साथ एक दो चीजें ऐड कर लो तो पता नहीं 500-600 रुपए बना देते हैं। तो भाई इतनी महंगाई बढ़ गई है, आपको 15,000 रुपए अगर आप रोटी और दाल खाओगे ना तो भी आपको 15,000 रुपए चाहिए महीने के इन चीजों के अंदर, और सात दस हजार पच्चीस हजार तो ऐसे हो जाते हैं। पूरी जिंदगी 1 तारीख का इंतजार करोगे और 5 तारीख तक आपके हाथ में जीरो होंगे अगर आपने ईमानदारी से नहीं करा। अब ये आप डिपेंड करो कि जो इसमें रहना है, अगर आपको इसमें मजा आ रहा है तो इसमें रहिए, अगर आप सोच रहे हैं कि हमारी सैलरी अच्छी हो जाए bcom ईमानदारी से करेंगे, क्योंकि मैं क्यों कह रहा हूं bcom ईमानदारी से करने के लिए, आप bcom जब बहुत अच्छे से करेंगे तो आगे आपका ना स्कोप खुल जाएगा। सर स्कोप खुल जाएगा से मतलब, स्कोप का मतलब आगे चल के आपको बहुत अच्छे अच्छे अपॉर्चुनिटी या कोर्सेज कर पाओगे, क्योंकि आपका स्टडी का बैकग्राउंड अच्छा रहेगा। तो बस मैं इतना कहना चाहता हूं, डोंट वेस्ट टाइम। पेपर भी सेलेक्ट हो गया, डेट शीट भी आ जाएगी और आपका पेपर भी है। जो बच्चा कोर्स लेना चाहता है कोर्स ले लीजिए, और जो बच्चा आसपास नियर बाय अपने ट्यूटर से पढ़ना चाहता है नियर पढ़िए, जो बच्चा यूट्यूब पे पढ़ रहा है यूट्यूब पे पढ़िए, लेकिन मुद्दा एक ही है, पढ़िए जरूर, ठीक है। तो होपफुली आपको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। मैंने थोड़ा फ्लो फ्लो में थोड़ी सी वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से।